हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल TH CLASSES पर। हमारा मोटो है वी टीच अचीव, यानी हम पढ़ाएं और आप सभी अपनी लाइफ में सक्सेस अचीव करें। तो स्टूडेंट्स, आप सभी थंबनेल और देखकर समझ ही गए होंगे कि इस वीडियो में हम आपकी जितने भी NIOS के रिजल्ट से रिलेटेड डाउट्स थे, क्वेरीज थी, जो भी आपके अप्रैल में जितने भी सेशन वाले बच्चे हैं टेंथ ट्वेल्थ 2022 का रिज़ल्ट अभी तक नहीं आया है, उस बारे में लेकर मैंने एक और वीडियो पिछली वीडियो में आपको बताया था और मैंने वो डेट भी आपको बताई थी, बट अनफॉर्चुनेटली उस डेट को आपका रिज़ल्ट नहीं आया है। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं रिज़ल्ट से रिलेटेड कुछ अपडेट्स, और इसके अलावा कुछ बच्चों के डाउट ये है अभी भी कि मैम डेट बता दो या फिर कोई पर्टिकुलर टाइम बता दो जिस टाइम तक या जिस डेट तक हमारा जो रिज़ल्ट है वो आ जाएगा, और अभी तक रिज़ल्ट नहीं आ रहा है तो उसका क्या कारण हो सकता है, क्या किस कारण से रिज़ल्ट नहीं आ रहा है, कब तक आखिर हमारा जो रिज़ल्ट है वो आएगा। तो अगर आपके भी ये डाउट हैं, आपको भी ये सब जानना है तो आप बिल्कुल सही वीडियो पे आए हैं, क्योंकि हम आपको बिल्कुल ऑथेंटिसिटी के साथ सारी जानकारियाँ देने वाले हैं। कोई भी हम गलत इन्फॉर्मेशन नहीं देना चाहते हैं, या हम ये नहीं चाहते हैं कि हम एक ही टॉपिक पे बार बार वीडियो बनाते जाएं और आप लोगों को जो है कोई भी गलत इन्फॉर्मेशन हम दें, ठीक है। सिर्फ व्यूज़ के लिए मैं काम नहीं करती हूँ, मैं आपको जानकारी सही देने के लिए और आपकी हेल्प करने के लिए NIOS वाले बच्चों के लिए जो हमारे चैनल है वो स्टार्टअप किया था। तो टेंथ और ट्वेल्थ वाले बच्चों के लिए हम यहाँ पर बातें करने वाले हैं रिजल्ट से रिलेटेड। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं हमारी वीडियो को। मैं इस चैनल की होस्ट तनु। इससे पहले अगर चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन को प्रेस कर दो ऐसी ही ऑथेंटिक वीडियोस के लिए। तो स्टूडेंट्स, जैसा कि आप सभी को पता है कि आपका जो रिज़ल्ट है वो किस तरीके से बनता है, और अगर जिन बच्चों को नहीं पता है तो मैं आपको एक बार आपका रिज़ल्ट का प्रोसीजर बताना चाहूँगी कि आपका जो रिज़ल्ट है वो कैसे तैयार होता है, ठीक है। तो जैसे कि आपको पता है, आपके सबसे पहले तो आपको रीजनल सेंटर या आपके एग्ज़ाम सेंटर होते हैं एक्चुअली, वहाँ पर आपको जाना होता है, वहाँ पे आपके एग्ज़ाम जो होते हैं वो कंडक्ट होते हैं। तो कंडक्ट हमारे हो चुके हैं अप्रैल मई तक, मतलब इतना प्रोसीजर हो चुका है, ठीक है। उसके बाद आपके जो रिज़ल्ट बनने के लिए सबसे पहले आपकी जो आंसर शीट होती हैं वो आपकी जाती हैं चेकिंग के लिए। तो चेकिंग के लिए अब आपकी आंसर शीट जा चुकी हैं। जाने के बाद क्या होता है, आंसर शीट आपकी चेक होंगी, उनके बाद आपके होंगे मार्क्स अपडेशन, यानी आपके जो मार्क्स है वो अपडेट होते हैं। अब ये मार्क्स कौन-कौन से होते हैं, सिर्फ एक मार्क्स की हम यहाँ पे बात नहीं करें कि भाई थ्योरी का एक एग्ज़ाम आपने दे दिया, आपके वो आंसर शीट के जो है चेकिंग हो गई, मार्क्स आपके आ गए, रिज़ल्ट बन जाएगा। नहीं, ऐसा नहीं होता है। आपके जो, जो ये मार्क्स होते हैं वो कैसे अपडेट होते हैं, वो होंगे आपके ऐसे कि आपके जो आप, आपने पहले TMA दिए, सबसे पहले आपके TMA जमा हुए थे वो, ठीक है, उसके मार्क्स। उसके बाद नेक्स्ट आपने दिया था आपका प्रैक्टिकल जनवरी में, ठीक है, जनवरी फरवरी में आपका प्रैक्टिकल सबमिट हुआ है।
उसके मार्क्स, उसके बाद अब आपने जो अप्रैल मई में आपके जो एग्ज़ाम्स हुए हैं उसके मार्क्स, यानी थ्योरी के मार्क्स। तो ये तीनों मार्क्स आपके जो होते हैं ये तीनों मिलकर बनाते हैं आपका रिज़ल्ट। इस रिज़ल्ट भी दिखाने वाली हूँ किस तरीके से आपका बनता है, उससे आप बहुत अच्छे से समझ जाओगे। बट अभी के लिए आप ये समझिए कि आपका जो TMA प्रैक्टिकल थ्योरी, इन तीनों को मिलाकर आपका रिज़ल्ट बनता है। तो लेकिन अभी भी कुछ ऐसे बच्चे हैं जिनका जो TMA का मार्क्स है वो अभी तक updat नहीं हुआ है, और अगर आधे बच्चों की updat नहीं हुए हैं तो इसका मतलब आपका रिजल्ट है कि आधे का हो गया तो आधों का आपका रिजल्ट आ जाएगा वेबसाइट पे, नहीं, सबका एक साथ आता है। तो अभी अगर TMA के मार्क्स ये हम ले, ले सकते हैं कि ट्वेंटी टू थर्टी परसेंट बच्चों के मार्क्स अभी तक भी updat नहीं हुए हैं। और इस बात को लेकर बहुत सारे बच्चे मेरे पास कमेंट भी कर रहे थे, मैम हमारे मार्क्स नहीं आए हैं। तो जब भी आपके TMA के प्रैक्टिकल के मार्क्स आपके updat हो जाएंगे तो थ्योरी के भी मार्क्स आपके आ जाएंगे और तब जाके आपका बनता है रिजल्ट। चलिए, तो मार्क्स आपके updat हो गए मान लीजिए, उसके बाद आपका जो मार्क्स होते हैं वो पहुंचते हैं आपके टेक्नीशियंस के पास। टेक्नीशियंस कौन? जो कि वेबसाइट को हैंडल करते हैं, जो NIOS की ऑफिशियल वेबसाइट है ना, उसको जो हैंडल करते हैं वो होते हैं आपके टेक्नीशियंस, जो कि आपके मार्क्स जो हैं आपका पूरा रिजल्ट बना के NIOS की वेबसाइट पे अपलोड करते हैं। तो जैसे ही आपके सारे मार्क्स आपके रीजनल सेंटर से चेकिंग के बाद पहुंच जाएंगे, वैसे ही आपके वेबसाइट पे अपलोड होंगे। अब इससे भी एक मैं आपको बात बताऊंगी आगे कि आपके अभी तक वेबसाइट पे अपलोड क्यों नहीं हो पा रहे हैं। तो चलिए सबसे पहले तो मैं आपको एक चीज़ दिखा देती हूँ। ये देखिए, ये है आपकी जो आपकी एक ऑफिशियल रिज़ल्ट होता है वो है ये। इसमें आप देख सकते हैं पब्लिक एग्जामिनेशन रिज़ल्ट अप्रैल में आपका ये पिछले से पिछले साल का रिज़ल्ट है, ठीक है। और NIOS का ये पूरी तरीके से ऑफिशियल रिज़ल्ट है। यहाँ पे आपकी कुछ डिटेल्स आ जाती हैं, आपकी फ़ोटो वगैरह आएंगी। ये जो कॉलम है ये देखना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। देख लीजिए इसमें क्या बताया गया है, ठीक है। तो इसको हम जूम कर लेते हैं। ये देखिए यहाँ पे, यहाँ पे आप साफ-साफ देख सकते हैं। सबसे पहले तो आपका सब्जेक्ट कोड है, सब्जेक्ट नेम है, थ्योरी, प्रैक्टिकल, TMA और फिर टोटल। तो आपको मैंने पहले ही बता दिया कि थ्योरी, प्रैक्टिकल, TMA इन तीनों को मिलाकर आपका टोटल बनेगा एंड then आपका रिजल्ट जो है वो तैयार होता है। तो देखिए थ्योरी में जो है ये इस तरीके से मार्क्स आपके दिखाए जाते हैं। प्रैक्टिकल उसी सब्जेक्ट के मार्क्स आएंगे जिस सब्जेक्ट में आपका प्रैक्टिकल है। इंग्लिश वगैरह में प्रैक्टिकल नहीं होता है तो वहाँ पर नहीं आ रहा है, इसीलिए बच्चे भी बहुत कंफ्यूज होते हैं कि हमारे प्रैक्टिकल के यहाँ मार्क्स क्यों नहीं आ रहे हैं, ऐसा वैसा। तो जिस सब्जेक्ट में आपका प्रैक्टिकल होगा ना उसी सब्जेक्ट में आपके मार्क्स आएंगे। जैसे डाटा एंट्री का है तो पचपन मार्क्स यहाँ पे आ, आ गए हैं। उसके बाद नेक्स्ट आपका होता है TMA, ठीक है। तो TMA में आपके मार्क्स जितने भी आए हैं ट्वेंटी आउट ऑफ, वो मार्क्स आपके यहाँ पे आएंगे। ये तीनों मार्क्स मिलकर बनाते हैं आपके टोटल। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे इस बच्चे का टोटल ये है, उसके बाद बनता है इसका रिज़ल्ट, ठीक है। तो यहाँ पे आप इस तरीके से ये रिज़ल्ट भी देख सकते हैं, जो ये है पास, पास, पी यानी पास, ठीक है। और ये आप ये देखिए, इसको मैं आपको समझा देती हूँ। S Y C T, S Y C का क्या मतलब है।
एस वाई सी टी यानी इस बच्चे का आप यहाँ पर थ्योरी में देख लीजिए एक बार मार्क्स, ये है ज़ीरो ज़ीरो सेवन, यानी आपके जो इसके जो थ्योरी एग्ज़ाम हुए थे उसमें सिर्फ इसका सात नंबर आया है। दैट मीन्स कि वो बहुत कम है पास होने के लिए। प्रैक्टिकल में फिर भी इसका बहुत सही आया है और TMA में भी इसके मार्क्स सही आए हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पर एस वाई सी टी क्यों लिखा है, subject yet to be cleared in theory, इसकी फुल फॉर्म है। इसका मतलब अभी भी इस बच्चे को थ्योरी का एग्ज़ाम दोबारा देना पड़ेगा जिससे कि ये पास होगा, ठीक है। और इसमें बहुत बच्चे इसलिए कंफ्यूज होते हैं कि वो कहते हैं कि मैम क्या इसका मतलब ये है कि हमें प्रैक्टिकल और TMA दोबारा देना पड़ेगा? नहीं, ऐसा नहीं होता है भाई। जिस भी सब्जेक्ट का आपका जिस भी जो है आपकी फील्ड का आया है, यानी थ्योरी का आया है तो एस वाई सी टी आएगा। इसके ऊपर मैं एक और वीडियो ऑलरेडी बना चुकी हूँ, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अच्छे से मैंने समझाया था कि क्या होता है रिजल्ट में, ठीक है। तो आप प्लीज़ देख लीजिएगा। और अभी हम यहाँ पर इसको स्किप करते हैं। एस वाई सी टी का मतलब थ्योरी में, एस वाई सी पी का मतलब प्रैक्टिकल में, और एस वाई सी आई का मतलब इंटरनल जो असेसमेंट होती है, यानी TMA में, ठीक है। इतनी बात हमें क्लियर है। नीचे आपका रिजल्ट आ जाएगा, ये जो भी आपका रिजल्ट है, ठीक है। चलिए तो अब हम बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक की ओर, जो कि आप यहाँ पर एक बार देख लीजिए। ये सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि ये जो पब्लिक एग्जामिनेशन है ये आपका जो अभी चौदह जनवरी को आपका रिज़ल्ट डिक्लेयर हुआ था अक्टूबर नवंबर सेशन वाले बच्चों के लिए, 2021 वाले बच्चों के लिए, वो रिज़ल्ट आपका दिखा रहा है। ये आपका अभी का अप्रैल मई का रिज़ल्ट नहीं है दिखा रहा है, तो प्लीज़ आप कंफ्यूज मत होइए बिल्कुल भी। और नेक्स्ट आपका देख सकते हैं आप ऑन डिमांड एग्जामिनेशन का रिज़ल्ट यहाँ पे दिख रहा है। तो यहाँ पे senior secondary on demand examination का रिज़ल्ट जो एक से इकतीस मार्च को हुआ था वो आपका आ चुका है अब। और अभी अभी कुछ दिन पहले ये रिज़ल्ट अपलोड हुआ है, वो भी result level A B C का भी अपलोड हुआ है 2022। अब मैं आपको ये क्यों दिखा रही हूँ, ये मैं इसलिए दिखा रही हूँ कि आप इससे देख सकते हैं, अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ऑन डिमांड वाले बच्चों का अभी तक जो NIOS वाले थे उस पर ध्यान दे रहे थे, इनके अपलोडेशन पर ध्यान दे रहे थे कि कैसे इनका अपलोड किया जाए रिज़ल्ट, ठीक है। तो इससे हम ये पता लगा सकते हैं कि अभी तक आपका जो पब्लिक एग्ज़ाम वाले बच्चे हैं उनका पूरी तरह रिज़ल्ट नहीं बना है और अभी इसीलिए आपका अपलोड नहीं हो पा रहा है, ठीक है। तो ऑन डिमांड वाले बच्चों का भी रिज़ल्ट अपलोड हो गया है, दैट मीन्स कि आपका रिज़ल्ट भी जल्दी ही अपलोड हो जाएगा। हम कोई फिक्स्ड आपको जो है डेट नहीं बता पाएंगे क्योंकि अभी तक कोई भी ऐसा ऑफिशियल notice नहीं आया है या फिर कोई भी ऑफिशियल जानकारी नहीं आई है। और हो सकता है आपका रिज़ल्ट आज शाम तक भी आ जाए, कल भी आ जाए या फिर परसों तक भी आ जाए, लेकिन कोई ऐसी फिक्स डेट नहीं आई है। और जैसे ही आपका रिज़ल्ट आएगा तभी आपका जल्दी से जल्दी इस चैनल के थ्रू आपको पता चल जाएगा। इसके लिए आपको छोटा सा काम करना है, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर देना है, बेल आइकन को प्रेस कर देना है, ताकि जैसे ही आपका रिजल्ट आए आपको जल्दी से जल्दी नोटिफिकेशन मिल जाए और आप अपना रिजल्ट देख लें। अगर वीडियो पसंद आई हो तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। एंड।